अफवाहों का दौर आज का नहीं है, काफी पुराना है। ये पहले ये अफवाहें कुछ खास लोगों के जरिए फैलाई जाती थी कि जिनको कि इनमें महारत हासिल हो, लेकिन अब यही अफवाहें सोशल मीडिया के थ्रू फैलाई जाती है और रातों रात ये अफवाहें कुछ इस कदर फैलाई जाती है कि पढ़े लिखे लोग भी बगैर कुछ सोचे उन अफवाहों के चपेट में आ जाते हैं और उन्हें सच मान लेते हैं। और सोशल मीडिया के इस जमाने में लोग व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम की पोस्ट पर इतना भरोसा कर लेते हैं जितना कि उन्होंने शायद आज तक अपने वेद और पुराणों पर भी नहीं किया होगा। शायद अपने वेद और पुराणों पर किया होता तो लोगों को संस्कृत पढ़ना आ जाता, और संस्कृत पढ़ना आ जाता तो लोग वेद और पुराणों के गलत मतलब नहीं निकालते। तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसी ही एक अफवाह को लेकर जो कि इन दिनों फेसबुक को लेकर चल रही है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका मेरे चैनल Bollywood Dome पर। तो अफवाहों की अगर बात करें तो साल 2001 की बात है। दिल्ली में काला बंदर नाम का एक ऐसा डर का माहौल बनाया गया है कि हर तरफ शोर मच गया। लोग कहते हैं काला बंदर छत पर दिखा, काला बंदर देर रात गली से निकला, काले बंदर ने पड़ोसी के बच्चे को पंजा मार दिया, लेकिन उसका कोई प्रमाण नहीं मिलता था। शायद ही किसी को भी देखने को मिला हो, यानी कि कोरी अफवाह के नाम पर महीनों तक आतंक बना रहा। वक्त बदला, अफवाहों का बाजार सोशल मीडिया के जरिए फैलाए जाने लगा। अब जब सोशल मीडिया पर कोई भी ऐसी पॉलिसी नहीं है जो किसी को लिखने, बोलने या डायरेक्ट फिल्टरेशन कर सके, ऐसी ही एक अफवाह एक बार फिर बीते शुक्रवार यानी कि 25 अगस्त को फैलाई जा रही। अगर आप फेसबुक पर सर्च करेंगे कि फेसबुक का नया नियम, तो आपको सैकड़ों ऐसे मैसेज मिल जाएंगे जिनमें कि लोगों ने अपने जरूरी काम छोड़कर इस मैसेज को कॉपी पेस्ट करके फेसबुक पर पोस्ट किया। जी हां, इस मैसेज में बताया जा रहा है कि 26 अगस्त को नया नियम लागू होने जा रहा है। इसके बाद हम हमारे फेसबुक डेटा यानी कि फोटो, वीडियो, नाम, मोबाइल नंबर का इस्तेमाल अपने बिजनेस के लिए करने वाले हैं। बस जैसे ही लोगों को ये पता चला, सबने आनन फानन में बिना कुछ जांच पड़ताल किए इस मैसेज को शेयर करना शुरू कर दिया। पहले जरा हम उस वायरल पोस्ट के बारे में बात कर लेते हैं जिसे कि लोगों ने सोशल मीडिया पर फैला दिया है। तो इस पोस्ट में लिखा था कि कल से फेसबुक का नया नियम, नया नाम मेटा शुरू होने जा रहा है, जहां वे आपकी तस्वीरों का उपयोग कर सकते हैं। मत भूलो कि अंतिम तिथि आज है। मैं फेसबुक या फेसबुक से जुड़ी किसी भी इकाई को अपने अतीत और भविष्य के चित्रों, सूचनाओं, संदेशों या प्रकाशनों का उपयोग करने की अनुमति नहीं देता हूं। इस बयान के साथ मैं फेसबुक को सूचित करता हूं कि इस प्रोफाइल या अन्य इसकी सामग्री के आधार पर मेरे खिलाफ खुलासा, प्रतिलिपि, विवरण या फिर कोई अन्य कार्रवाई करना सख्त वर्जित है। निजता का उल्लंघन करने पर कानून द्वारा दंडित किया जा सकता है। इसी पोस्ट में लिखा था कि यदि आप चाहे तो इस संस्करण को कॉपी और पेस्ट कर सकते हैं। यदि आप कम से कम एक बार कोई बयान प्रकाशित नहीं करते हो तो यहाँ चुपचाप आपकी तस्वीरों के उपयोग की अनुमति देगा। साथ ही आपकी प्रोफाइल और स्थिति अपडेट में मौजूदा जानकारी भी साझा ना करें कॉपी और पेस्ट। आगे बढ़ने का तरीका यहाँ बताया गया है। इस संदेश में आप कहीं भी अपनी उंगली रखें और कॉपी दिखाई देगा। कॉपी करें, फिर अपने पेज पर जाए, कहीं भी नई पोस्ट बनाएं और रिक्त फील्ड में कहीं भी अपनी उंगली रखें और पेस्ट कर दें। यहाँ सिस्टम को बाईपास कर देगा। जो कुछ नहीं कर सकता वहां जाहिरा तौर पर सहमत होता है। बस फिर क्या था, इतने गंभीर तरीके से फैलाई गई इस अफवाह को लोगों ने सच मान लिया और धड़ाधड़ इसे फैलाने में लग गए। इससे लोगों का भला तो नहीं हुआ, लेकिन हाँ, बेमतलब का सिरदर्द जरूर बढ़ गया। यहाँ पोस्ट पूरी तरह से कोरी अफवाह है। तमाम मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि साल 2012 में पहली बार ऐसा मैसेज वायरल हुआ था, जिसका खंडन खुद फेसबुक ने किया था। इसके बाद वक्त बेवक्त ये मैसेज वायरल होता रहा है। कोरोना काल में या किसी लंबी छुट्टी के वक्त अफवाह वीर ने इस तरह के मैसेज फॉरवर्ड करने में जुटते रहे हैं। अब इस वायरल मैसेज के बाद मैंने फेसबुक की प्रोफाइल पॉलिसी में जाकर भी एक बदलाव के बारे में जानने की कोशिश की। यहाँ पर स्पष्ट शब्दों में आपके डेटा को लेकर लिखा था कि वो आपकी किसी भी जानकारी को किसी दूसरे प्लेटफॉर्म से साझा नहीं करते या बेचते हैं। फेसबुक ने अपने पॉलिसी वाले पेज पर लिखा था कि हम थर्ड पार्टी के साथ साझेदारी में साथ काम करते हैं जो हमारी मदद करते हैं और हमारे उत्पादों को बेहतर बनाने या जो अपने व्यवसाय को बढ़ाने के लिए मेटा बिजनेस टूल्स का उपयोग करते हैं, जिससे हमारी कंपनी को संचालित करना और दुनिया भर के लोगों को मुफ्त सेवाएं प्रदान करना संभव हो पाता है। लेकिन हम आपकी कोई भी जानकारी किसी को नहीं बेचते हैं और हम कभी नहीं बेचेंगे। हम इस पर भी सख्त प्रतिबंध लगाते हैं कि हमारे पार्टनर्स हमारे द्वारा प्रदान किए गए डेटा का उपयोग और खुलासा कैसे कर सकते हैं। मौजूदा समय में फेसबुक ने अलग से कोई बयान जारी नहीं किया है, लेकिन उनकी पॉलिसी वाले पेज पर स्पष्ट शब्दों में ये लिखा हुआ है। तो कुछ इस तरह से ये एक अफवाह फैला दी गई और सोशल मीडिया के इस जमाने में लोग व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम की पोस्ट पर इतना भरोसा कर लेते हैं जितना कि उन्होंने शायद आज तक अपने वेद और पुराणों पर भी नहीं किया होगा। शायद अपने वेद और पुराणों पर किया होता तो लोगों को संस्कृत पढ़ना आ जाता, और संस्कृत पढ़ना आ जाता तो लोग वेद और पुराणों के गलत मतलब नहीं निकालते, और लोग वेद और पुराणों के गलत मतलब नहीं निकालते तो शायद उनकी मति आज सही काम करती। तो जो भी हो आपकी राय, कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए मेरे चैनल के साथ।